नमस्कार प्रणाम, मैं हूं मधुबाला, आप देख रहे हैं news24। बता दें बिहार में अभी कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। यहां तक कि आपको बता दें कि पासवान समाज के साथ जो कुछ भी हुआ है, यानी कि कल जो हुआ है लाठी चार्ज का मामला जो सामने आ रहा है, उसी बीच एक और चीज हो जाता है कि नीतीश कुमार आनन फानन में बड़ी बैठक बुला लेते हैं। नीतीश कुमार तो बैठक बुलाते, यहाँ फिर बीजेपी भी बड़ा बैठक बुला लेती है और बीजेपी वाले क्या कुछ कर रहे हैं, यहाँ तक कि एनडीए वाले क्या कुछ कर रहे हैं, ये तो देखना बेहद दिलचस्प होगा। आखिर बीजेपी और एनडीए में अभी अनबन सी चल रही है, खटास चल रही है। अब क्या कुछ मामले निकल करके सामने आ रहे हैं, आज हमारे साथ दो सहयोगी हैं बातचीत करने के लिए, तो चलिए एक एक करके जानकारी लेते हैं, आप तक पहुंचाते हैं कि आखिर बीजेपी को क्यों बैठक बुलाना पड़ा, एनडीए को क्यों बैठक बुलाना पड़ा और पासवान समाज का तो जो चल रहा है सो चल ही रहा है। विकास, आपके पास आते हैं और ये जानकारी लेते हैं कि आखिर बीजेपी भी बैठक बुला रही है, वहीं एनडीए भी बैठक बुला रही है और पासवान समाज तो 25 तारीख को क्या कुछ फैसला करने वाला है, ये तो देखना बेहद दिलचस्प होगा। क्या लगता है आपको?
देखिए, बीते दिनों जिस तरीके से पासवान समाज सड़कों पर उतरे और उन्हें दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया, उसे चंद घंटे पहले नीतीश कुमार जो हैं अपनी पार्टी की बड़ी बैठक बुलाते हैं, जिसमें नीतीश कुमार के तमाम मंत्री के साथ साथ विधायक शामिल होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस बैठक में कई मुद्दों पर बात हुआ, बिहार के कई मुद्दों पर बात हुआ, उसमें एक पासवान समाज का भी मुद्दा रहा।
हम्म।
लेकिन जिस तरीके से बीजेपी लाठी चार्ज होने के बाद अपनी पार्टी की बैठक बुलाती है, नीतीश कुमार अपनी पार्टी का बैठक कर रहे हैं तो बीजेपी अपनी पार्टी का बैठक कर रही है।
हम्म। अपनी पार्टी, बिल्कुल।
और नाम क्या निकलकर सामने आ रहा है कि हम विपक्ष को जवाब देने की तैयारी कर रहे हैं विधानसभा में।
हम्म।
अगर आप एनडीए के हिस्सा हैं, एनडीए पूरी तरीके से एक गोलबंद होकर विधानसभा में बैठेगी, तो वैसे में जब एक होकर बैठेगी तो आप अलग अलग पार्टियों की बैठक क्यों कर रहे हैं?
हम्म। बैठक क्यों कर रहे हैं, बिल्कुल।
आप एक ही साथ पूरी एनडीए खेमे की बैठक करते, उसमें रणनीति बनाते कि हमें किस तरीके से विपक्ष को जवाब देना है।
हम्म। हम्म।
लेकिन दोनों पार्टियों की अलग अलग बैठक, अलग अलग रणनीति ये साफ जाहिर करती है कि बिहार में इस वक्त सब कुछ ठीक नहीं है।
हम्म।
चिराग पासवान के जो पासवान समाज है, जो पासी समाज है, जो दुसाध समाज है, वो बिहार सरकार की पूरी रणनीति जो है वो बिगाड़ चुकी है और विपक्ष के हाथ में एक बड़ा जो है चाबुक मिल गया है पासवान समाज का।
हम्म। हम्म। समाज का, बिल्कुल।
और विपक्ष जो है अगर अब वो चाहेगी तो पासवान समाज के मुद्दे को उठा सकती है सदन में, क्योंकि कल 25 तारीख होगा।
हम्म हम्म हम्म।
25 तारीख को उन्होंने जिस तरीके से भीम आर्मी के साथ मिलकर बड़ा ऐलान किया है कि वो पूरा विधानसभा का घेराव करेंगे और अगर 25 तारीख के बाद आ, उनको ऐसे मारा जाता है या पीटा जाता है बिहार पुलिस के द्वारा, तो हम जो अभी एक खबर चलाए हैं जिसमें भीम आर्मी के जिला अध्यक्ष प्रदेश महासचिव से जो बात हुआ है वो साफ तौर पे कहे हैं कि अगर हमारे साथ ऐसी घटना होती है, अगर हमें विधानसभा तक नहीं जाने दिया जाता है तो हम पूरे देश लेवल पर चक्का जाम करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
आप सबको एक दृश्य याद होगा कि जब भीम आर्मी ने पूरे देश में चक्का जाम किया था तो देश की क्या स्थिति हो गई थी, और वैसा ही एक बार फिर से हो रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
और ये सब कुछ बिहार से शुरुआत हुआ है, ये सब कुछ चिराग पासवान के संसदीय क्षेत्र हाजीपुर से शुरुआत हुआ है।
हम्म। क्षेत्र से, बिल्कुल। हम्म।
चिराग पासवान खामोश है, पूरी की पूरी NDA खामोश है और एक बड़ा रणनीति अपना रहा है इस वक्त भीम आर्मी।
हम्म।
और भीम आर्मी जो है पूरे पासवान समाज, पूरे दुसाध समाज को लेकर सड़कों पर उतरेगी 25 को और सरकार की ईंट से ईंट बजाने का काम करेगी, ये उनका कहना है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन दोनों पार्टी जो अलग-अलग बैठक किए हैं ये काफी अहम हो जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
विपक्ष के ओर से भी सवाल उठाए जा रहे हैं कि दोनों पार्टी अलग-अलग बैठक क्यों कर रहे हैं, क्या कारण है, क्या नीतीश कुमार फिर से नाराज चल रहे हैं, क्या नीतीश कुमार फिर से एक बार पलटी मारेंगे?
हम्म। क्यों कर रहे हैं, बिल्कुल। हम्म।
ये तमाम जो सवाल हैं इस वक्त खड़े हो रहे हैं और चिराग पासवान बिहार से लापता हैं।
बिल्कुल। लापता है, बिल्कुल। नंदन, आपके पास आते हैं और जानते हैं कि आखिर बीजेपी अलग बैठक बुला रही है, वहीं पर NDA अलग बैठक बुला रही है और पासवान समाज भी 25 तारीख को काफी कुछ करने वाले हैं। क्या लगता है आपको?
बीजेपी और NDA की बात करें तो इस समय बीजेपी और NDA दोनों अलग अलग हिस्सा मानकर चल सकते हैं, क्योंकि बीजेपी और NDA NDA में भी दो पार्टी के हम बात ज़्यादा जिक्र में ला सकते हैं, पहली लोजपा और दूसरी जनता दल यूनाइटेड।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये दोनों पार्टी इस समय खुद का फ़ायदा देखने में व्यस्त है, क्योंकि अगर खुद का फ़ायदा नहीं देखती तो अभी तक चिराग पासवान हाजीपुर में होते और नीतीश कुमार उन दंगों को रोकने के लिए कोई स्टेप ले रहे होते।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
लेकिन नीतीश कुमार पटना के पटना में हो रहे दंगों को रोक नहीं रहे हैं, हाजीपुर में हो रहे दंगों से चिराग पासवान भी अपरिचित हैं।
हम्म।
तो ये दो चीज़ें जो होती है वो दिखा रही है कि नीतीश कुमार और चिराग पासवान धीरे धीरे करके सिर्फ अपनी NDA जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी, सॉरी बीजेपी जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है उसके गठन का हिस्सा है।
बिल्कुल।
तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बुरा संकेत है NDA के लिए आने वाले समय के लिए, बिहार और हिंदुस्तान दोनों के लिए।
हम्म।
देखिए, अगर बिहार की बात करें तो विधानसभा इलेक्शन को मद्देनजर रखते हुए अगर हम चलें तो दलित दलित का वोट सबसे अहम है इस समय NDA के लिए, अगर बिहार में उन्हें जीतना है तो।
हम्म।
और दलित के वोटों में से सबसे मोस्ट सबसे हाई लेवल की कम्युनिटी जो है वो यादव और पासवान है।
हम्म।
और पासवान इस समय NDA से कितना नाराज चल रहे हैं, आगे चलकर वो पासवान NDA से हटेंगे ही, ये तो निश्चित है ही।
बिल्कुल। बिल्कुल।
यादवों की बात करें तो यादवों का एक तो ऐसे ही आपको पाँच दस प्रतिशत वोट आता है, वो भी आप हटवा दीजिएगा तो आपके पास कुछ बचेगा नहीं।
हम्म।
देखिए विकास ने एक बात कही कि पासवान कम्युनिटी के जो लोग हैं उनकी आवाज़ बनकर महागठबंधन अपने राजनीतिक खेल को नया अंजाम दे सकती है।
बचेगा नहीं। हम्म।
यानी पासवान समाज के जो मुद्दे हैं वो सदन में वो उठाएगी और उठाकर, विपक्ष की बात कर रहे हैं महागठबंधन की, वो आवाज़ उठाकर और पासवान समाज को अपने खेमे में लाने का प्रयास करेगी, क्योंकि यादवों का 90 प्रतिशत वोट महागठबंधन के पास है और पासवानों का अगर पचहत्तर प्रतिशत या 80 प्रतिशत वोट भी उनके पास आ जाएगा तो बिहार में उन्हें जीतने से कोई रोक नहीं सकता है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। रोक नहीं सकता है, बिल्कुल।
क्योंकि अकेले आप ब्राह्मण, भूमिहार और राजपूत ये और जो लाला जितने भी हैं फॉरवर्ड कास्ट के, उतने वोटों ले, वोट लेकर आप जीत नहीं सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
आपको पासवान कम्युनिटी जिस तरीके से आपके हाथ से निकलती हुई दिख रही है, आपको उन्हें पकड़ना पड़ेगा। अलग अलग बैठक आप बुला रहे हैं, अलग अलग बैठक एक ही गठन के होके और दस चीज़ें कर रहे हैं, अलग अलग नारे लगा रहे हैं, तो क्या आप संकेत दे रहे हैं कि हम अलग हो रहे हैं?
हम्म। हम्म।
अगर संकेत भी दे रहे हैं तो आप आपको इतना समझ में आना चाहिए कि नीतीश कुमार अगर अकेले दम पर बिहार में लड़ेंगे फिर भी उन्हें घाटा होगा।
हम्म।
बीजेपी अगर नीतीश कुमार को छोड़ेगी और अकेले लड़ने का प्रयास करेगी तो भी उन्हें घाटा होगा।
हम्म।
चिराग पासवान अगर अकेले अकेले लड़ने का सोच रहे हैं तो भी उन्हें घाटा होगा, क्योंकि अभी NDA का जो गठन है वो सबसे महत्वपूर्ण है।
हम्म।
चिराग पासवान का भी उतना ही योगदान है।
महत्वपूर्ण है।
देखिए NDA के गठन में हम बताते हैं, नीतीश कुमार ने बारह सीट लाया और वो एक आ, होता है ना किंग मेकर वाला भूमिका, वो उनका आ गया बारह सीट लाकर।
बिल्कुल। हम्म।
चिराग पासवान ने पांच सीट जीता, लेकिन वो पांच सीट नीतीश के बारह से ज्यादा है, क्योंकि स्ट्राइक रेट के मुकाबले चले तो।
हम्म। हम्म।
तो ना आप चिराग को निगलेक्ट कर सकते हैं और ना ही आप नीतीश को निगलेक्ट कर सकते हैं, खास करके बिहार में, क्योंकि बिहार में अगर सत्ते की बात करें तो सत्ता नीतीश कुमार के हाथ में है और नीतीश कुमार बिहार के एक ऐसे फेस बन गए हैं जिन्हें हराना इतना आसान नहीं है, क्योंकि बिहार के सबसे तगड़े नेता लालू प्रसाद को हराकर वो आए थे और अभी भी उसके बाद भी लालू प्रसाद दोबारा से जीत नहीं पाए जब से नीतीश कुमार आए।
निगलेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल। हम्म। नहीं है, बिल्कुल। हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद आगे चलकर देखिए तो चिराग और नीतीश ये दोनों ऐसा चेहरा है कि अगर आप नीतीश को हटाएंगे तो आप हार गए, अगर आप चिराग को हटाएंगे तो आप हार गए, अगर चिराग छोड़ते हैं तो आप हार गए, अगर नीतीश छोड़ते हैं तो आप हार गए।
हम्म। हम्म।
तो आपको मजबूरन इन दोनों को रखना ही पड़ेगा अपने साथ, चाहे किसी भी चीज से रखिए।
बिल्कुल। हम्म।
और अगर आप इन दोनों को रखिएगा तो आपका दलित वोट भी जाएगा, आपका ये सॉरी पासवान वोट भी जाएगा, यादव वोट भी जाएगा, मुसलमान वोट भी जाएगा।
बिल्कुल।
तो आप बीजेपी इस समय बहुत बड़े संकट में है। और चिराग पासवान की बात करें तो बिहार के युवा चिराग के साथ है और बिहार की जनता नीतीश के साथ है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
यहाँ पर मोदी फैक्टर चलता है, लेकिन मोदी फैक्टर चलता है तो सत्तर प्रतिशत चलता है, बाकी के तीस प्रतिशत भी देख लें तो तीस चिराग का और तीस नीतीश का मानकर चले तो चालीस प्रतिशत ही बचेगा बीजेपी के पास।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो वो सारी चीजें जो दिखाती है कि बीजेपी ना नीतीश को निगलेक्ट कर सकती है ना ही चिराग को। अगर दोनों को करती है तो इन्हें बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा।
हम्म।
और चिराग की बात करें तो चिराग पासवान जो कर रहे हैं वो उनके लिए भी बहुत नुकसानदेह साबित होगा।
हम्म। बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि वो NDA को छोड़ देंगे तो अकेले कुछ कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर अगर NDA को छोड़ते हैं तो वो सबसे बड़े बड़ा चीज़ है कि आप NDA को भी छोड़ेंगे और NDA को छोड़ेंगे तो आपका फॉरवर्ड वोट भी जाएगा, और आपका फॉरवर्ड वोट जाएगा तो ऐसा नहीं है कि आप दलितों के वोट से जीत जाइएगा, क्योंकि यादव तो आपको वोट देते नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म।
बचे कुछ जो पासवान थे वो भी आपको वोट नहीं देंगे, तो चिराग पासवान सिर्फ केंद्रीय मंत्री और सांसद बनकर ही रह जाएंगे। नीतीश कुमार की अगर बात करें तो नीतीश कुमार भले ही सबसे बेहतरीन नेता है, लेकिन एक बात गौर करिए कि अकेले दम पर नीतीश कुमार ने कितनी बार बिहार जीती है, ये बात सोचने वाली बात है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जब तक महागठबंधन नहीं होता है तब तक नीतीश कुमार अकेले नहीं लाते हैं।
हाँ, और नीतीश कुमार अगर गठन में जाते हैं और नीतीश कुमार गठन महागठबंधन में जाकर और अपनी दोबारा से वही चरित्र दिखाते हैं, लोगों को वही भूमिका दिखाते हैं और दोबारा से महागठबंधन में शामिल होते हैं, तो समझिए कि महागठबंधन की सरकार बननी तय है बिहार में।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। तय है, बिल्कुल बिल्कुल।
और अगर महागठबंधन की सरकार बिहार में बनती है तो इससे नुकसान होगा चिराग पासवान को, क्योंकि चिराग पासवान को महागठबंधन के लोग देखना पसंद नहीं करते हैं।
हम्म। बिल्कुल। नहीं पसंद करते हैं। और देखिए ये चीज और है एक नंदन की, जिस तरीके से आप बोल रहे हैं कि चिराग पासवान नीतीश कुमार महागठबंधन को जाते हैं तो, लेकिन अभी जिस तरीके से दोनों की जो दोस्ती बरकरार है, तो क्या लगता है आपको?
देखिए, नीतीश कुमार चिराग पासवान का क्या आपस में है वही लोग जानते हैं, क्योंकि हमने कहा ना कि उन दोनों की क्या बातचीत हुई वो भी अभी सार्वजनिक नहीं हुआ, बस बाहर आते हुए वीडियो आया तो अंदर में क्या बात हुई क्या कुछ नहीं हुई, क्योंकि नॉर्मली जो बातें होती है सीक्रेट मीटिंग में वो बाहर आकर लोग बोलते हैं माइक के पास आकर कि हाँ हमने इस मुद्दे पर बात की है, लेकिन उन्होंने वैसा कुछ बताया नहीं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और ऐसा ही नहीं है कि आप सिर्फ दलित को, दलित का और सॉरी पासवान का यादव का वोट मारेंगे, भीम आर्मी सबसे बड़ी भूमिका अदा कर रही है पूरे हिंदुस्तान में।
बिल्कुल।
भीम आर्मी सबसे टॉप पर आती प्रदर्शन करने में, जब उनका प्रदर्शन रहता है तो सामने डंडे चले, बम मारे, गोली मारे, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो अड़े रहते हैं।
हम्म। कुछ बिल्कुल बिल्कुल।
और वही भीम आर्मी इस समय पासवान समाज के साथ है।
हम्म।
तो चिराग पासवान, नीतीश कुमार, ये NDA गठन, इन सारों को ये पता होना चाहिए कि कल की जो तारीख है वो तारीख इतनी नुकसानदेह होने वाली है कि आपकी पूरी की पूरी दलित कम्युनिटी पाँच प्रतिशत छोड़कर चली जाएगी अगर कल आपने स्टेप नहीं लिया तो।
हम्म। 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 बिल्कुल।
चिराग पासवान पता नहीं बिहार आ क्यों नहीं रहे हैं। एक बात तो उनसे मुझे बहुत नाराज़गी रहती है रही है इस समय बीते कुछ दिनों से कि आपने जब तक लोकसभा इलेक्शन था आप बिहार में अक्सर आते थे, आप हाजीपुर जाते थे, अपने पिता के जन्म दिवस जो था उसको भी आपने मनाने का ये काम किया था, बहुत सारा आपने काम किया, चुनावी रैलियाँ भी आपने की, बहुत आपने काम किए, पटना में भी आए दिन आपके आने जाने कार्यालय वगैरह में भी आते थे, लेकिन जीतने के बाद आपको क्या हुआ?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
आप शादियाँ अटेंड कर रहे हैं, आप अपनी जो घर की लोग हैं उनके साथ समय स्पेंड स्पेंड कर रहे हैं, आप दूसरे राज्य में जा रहे हैं, लेकिन बिहार का क्या?
हम्म।
जो आपका कर्म भूमि है, जो आपका जन्मभूमि है, वहां से आप जीते हैं, वहां का क्या? क्या आप भूल गए कि हम बिहार के हैं?
बिल्कुल बिल्कुल।
बिहार फर्स्ट बिहारी, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट वाला नारा कहाँ गया? अब तो बिहार कहाँ है, बिहारी कहाँ है, पता ही नहीं चल रहा है।
हम्म।
बिहार रोड पर है, बिहारी रोड पर है, गुहार कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं, लाठियां चल रही हैं, आपको सुनाई क्यों नहीं दे रहा है?
हम्म।
तो ये सारी बातें ध्यान में रखनी होगी।
बिल्कुल बिल्कुल। विकास, आपके पास आते हैं और जानते हैं कि देखिए जिस तरीके से अभी बीजेपी को, जैसा नंदन ने कहा कि बीजेपी को डर सता रही है, और वहीं पर बात कर लेते हैं NDA की, तो नीतीश कुमार पे तो भरोसा नहीं किया जा सकता, आपका क्या कहना है?
देखिए, नीतीश कुमार पे भरोसा नहीं किया जा सकता। नीतीश कुमार बार बार भरोसा NDA को दिला रहे हैं कि मैं अब उधर नहीं जाऊंगा, लेकिन यही बात वो महागठबंधन में थे तभी भी कहते थे कि मैं अब उधर नहीं जाऊंगा, लेकिन क्या कुछ हुआ था सभी को पता है।
हम्म। नहीं जाऊंगा। बिल्कुल।
इसी वजह से Nitish कुमार पर भरोसा नहीं कर सकते।
हम्म।
हाँ, चिराग पासवान पर भरोसा NDA इसलिए कर सकती है क्योंकि चिराग पासवान वैसे सदस्य हैं, जब वो NDA का हिस्सा नहीं थे, जब NDA उन्हें NDA से निकाल दिया था, उस समय भी वो NDA के लिए यानी कि सिर्फ बीजेपी के लिए काम कर रहे थे नीतीश कुमार को छोड़कर।
हम्म। आ, बिल्कुल। हम्म।
और ये देखने को मिला कि जहां जहां बीजेपी उतरी चुनावी मैदान में, वहां नीतीश कुमार के खिलाफ चिराग पासवान तो उतरे, लेकिन बीजेपी के खिलाफ नहीं उतरे।
हम्म। नहीं, बिल्कुल।
उस समय भी बीजेपी के सीट के लिए चिराग पासवान प्रचार करने गए थे।
हम्म।
लेकिन इस वक्त स्थिति बिहार की कुछ और है।
हम्म।
इस वक्त स्थिति ये है कि पासवान समाज भीम आर्मी के साथ मिलकर अपने हक की लड़ाई के लिए सड़कों पर उतर रही है।
उतर चुके हैं, बिल्कुल।
वो सीधा सीधा कह रही है कि जो हमारा अधिकार है हमें मिलने चाहिए, अब समझौता नहीं करेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
यानी कि जिस तरीके से पासवान समाज को दबाया जा रहा था, अब वो पासवान समाज समझ चुके हैं कि अब बस बहुत हो गया, अब और नहीं।
हम्म। बहुत हो गया है।
और यही कारण है कि अब पासवान समाज सड़कों पर है।
हम्म।
चिराग पासवान बिहार से लापता है, दूसरे राज्य में नजर आ रहे हैं, दिल्ली में नजर आ रहे हैं, मणिपुर में नजर आ रहे हैं, लेकिन बिहार में नजर नहीं आ रहे हैं।
बिल्कुल।
ठीक है, चिराग पासवान नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन अब महागठबंधन अगर चाहती है कि 2025 में उसकी सरकार बने, तो महागठबंधन के पास ये सबसे अच्छा इस वक्त मौका है।
हम्म। हम्म।
महागठबंधन सीधा सीधा पासवान समाज के हक की लड़ाई के लिए सड़कों पर उतर जाए, विधानसभा में जोरदार आवाज उठाए।
बिल्कुल। हम्म।
और यहाँ तक कि अब तो महागठबंधन के पास इतने सांसद भी हैं कि चाहेंगे तो लोकसभा भी हिला देंगे।
हिला देंगे, बिल्कुल।
अब लोकसभा में भी इस मांग को रखे कि जिस तरीके से पासवान समाज को सड़कों पर पीटा गया, इस मांग को भी अब लोकसभा में उठाया जाए, विधानसभा में उठाया जाए और सरकार को घुटने पर ला दे।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
इससे सीधा सीधा जो पासवान समाज के अंदर एक मैसेज जाएगा कि जिस चिराग पासवान पर, जिस NDA सरकार पर ये उम्मीद लगा के बैठे हुए थे, उन्होंने इनके साथ क्या किया, तो इनके पीठ में छुरा घोंप दिया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन अगर कोई इनका आवाज उठा रहा है तो वो महागठबंधन है, यानी कि सीधा सीधा महागठबंधन पर ये आश्रित हो जाएंगे।
महागठबंधन है, बिल्कुल।
महागठबंधन का आवाज बनने के कारण ये महागठबंधन के पक्ष में चले जाएंगे और इसका सीधा फायदा 2025 में बिहार में देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर यादव और मुस्लिम के बाद कोई सबसे ज्यादा बिहार में बड़ी संख्या में है तो वह अति पिछड़ा समाज है, और अति पिछड़ा समाज का महागठबंधन आवाज बन जाती है तो इससे महागठबंधन को फायदा होगा और इस, इस इसका जो नुकसान निकलकर सामने आएगा, नीतीश कुमार के साथ साथ चिराग पासवान और NDA के लिए खतरे की घंटी।
हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। फायदा होगा। खतरे की घंटी है, बिल्कुल बिल्कुल। आपको क्या लगता है NDA के लिए खतरे की घंटी है जिस तरीके से पासवान समाज जो 25 तारीख को करने वाले हैं और अगर महागठबंधन उनके लिए आवाज उठाती है तो आपका क्या कहना है?
हमने कहा ना कि ये एक एक ऐसा मौका है जब महागठबंधन पूरे तरीके से चाहेगी कि हम पासवान समाज को अपने अंदर लें, और पासवान समाज को अंदर तभी ले सकते हैं जब सदन में उनकी आवाज़ को उठाएं।
हम्म।
तो ये सबसे बड़ा एक मौका है महागठबंधन के पास कि वो लोग ये विधानसभा इलेक्शन को मद्देनजर रखते हुए वो ऐसा स्टेप ले कि दो चार लीडर को, नेताओं को रोड पर भेजें और उनके साथ ही बने पासवान समाज की, जैसा वो कर सकते हैं कल के दिनों में।
आवाज उठाए, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और बाकी चीज़ें अगर चिराग पासवान पर अगर हम आए तो विकास ने बहुत सही बात कही, चिराग पासवान का NDA से भले मतलब ना हो, लेकिन बीजेपी बीजेपी से उनका रिश्ता बहुत अच्छा है, नरेंद्र मोदी से उनका रिश्ता बहुत अच्छा है, नीतीश कुमार से तुलना करें तो।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो कभी भी ऐसा नहीं है कि नरेंद्र मोदी को छोड़ना पसंद करेंगे, क्योंकि नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी 2014 में देश संभाला था उन्होंने, तब उन्होंने रामविलास पासवान को केंद्रीय पद दिया, उन्नीस में संभाला तो पशुपति पारस को केंद्रीय पद दिया, चौबीस में संभाला तो चिराग पासवान को केंद्रीय पद दिया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो पासवान परिवार के लिए नरेंद्र मोदी शुरुआत से खड़े रहे हैं और ये बात बहुत अच्छे तरीके से चिराग पासवान को पता भी है।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें एक ध्यान में रखते हैं कि अगर चिराग पासवान को आप अपने अंदर बनाए रखे हैं तो चिराग पासवान पर प्रेशर डालिए कि वो बिहार को देखें, और अगर चिराग पासवान बिहार को नहीं देखेंगे तो चिराग पासवान के हाथ से जो वोट जाएगी तो चिराग पासवान को अब केंद्रीय मंत्री ही बनाकर रखे, बिहार में सांसद नहीं ही बनाए तो चलेगा।
देखे। बिल्कुल। तो जैसा कि आपने सुना क्या कुछ बिहार में इस वक्त चल रहा है, जिस तरीके से बिहार में अभी कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है, यानी कि आपको बता दें बीजेपी अपनी बैठक बुलाती है, वहीं पर NDA अपनी बैठक बुलाती है। लेकिन आपको बता दें जिस तरीके से पासवान समाज के साथ लगातार जिस तरीके का काम किया जा रहा है, यानी कि लाठी चार्ज किया गया है, तो ये कहीं ना कहीं चिराग पासवान के लिए खतरे की घंटी हो रही है, साबित हो रही है, क्योंकि अगर पासवान समाज उनका साथ छोड़ देते हैं तो NDA के लिए काफी कुछ खतरा हो सकता है। देखना बेहद दिलचस्प होगा कि इस बार विधानसभा चुनाव में क्या कुछ होने वाला है। तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, धन्यवाद।